मैं गौरी रानी और आप देख रहे हैं द एचडी न्यूज़। कोरोना के रोकथाम के लिए मात्र एक उपाय है lockdown. उम्मीद है आप सभी lockdown का पालन कर रहे होंगे, लेकिन हमारे जो जनप्रतिनिधि हैं, हमारे जो मंत्री हैं, वो lockdown का किस तरह से पालन कर रहे हैं आज हम ये जानेंगे, क्योंकि उनका जो दिनचर्या है वो अब lockdown में काफ़ी चेंज हो गया। हालांकि मंत्री हैं, इन्हें बैठक में जानी होती है, इन्हें अधिकारियों से बैठक करनी होती है, तो ऐसे में प्रिकॉशन के साथ ये lockdown का पालन करते हैं। लेकिन जिस तरह से पहले क्षेत्र में बिजी रहते थे, लोगों के साथ घिरे रहते थे, वो टाइम अब वो घर में देते हैं। तो किस तरह से उनका दिनचर्या बीतता है ये जानने की हम कोशिश करेंगे। और हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए मंत्री डॉक्टर RameshwarOraon जी हैं। आज हम उनके आवास पे हैं और उनसे बात करेंगे। सर, किस तरह से आपका
किधर देखें, किधर देखें, उधर देखें। देखिए, इसमें बदलाव तो आ ही गया है दिनचर्या में। पहले मैं उठता था सुबह में, टहलता था, फिर एक्सरसाइज करता था, नहाता था, खाता था। वो तो सुबह वाला वही है, ज्यों के त्यों है, उसमें कोई अंतर नहीं लाया हूँ, वही रूटीन फॉलो कर रहा हूँ मैं। लेकिन इसके बाद काफ़ी लोग आते थे मिलने के लिए, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी की संख्या में लोग बाहर, घर के बाहर बैठे रहते थे। एक एक करके मैं मिलता था, डेढ़ घंटा दो घंटा समय देता था। अब किसी से नहीं मिलता, किसी को आने नहीं देता, है ना। मना कर देता हूँ कि भाई अभी मैं नहीं मिलूँगा, अभी आप नहीं आवें, आना ही होगा, बहुत ज़रूरी है मिलना तो टेलीफोन से कर लें, या बहुत ज़रूरी मिलना ही ज़रूरी है तो प्रोजेक्ट बिल्डिंग में जाता हूँ अपने ऑफिस में, वहाँ आकर के मिल लें हमसे एक एक करके। ये बदलाव हो गया। तो उसका फिर मीटिंग होती है, काफ़ी लोग बैठे रहते थे मीटिंग में ऑफिस में, सेक्रेटरी रहते थे, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी रहते थे, सेक्रेटरी रहते थे, और लोग रहते थे, भरे रहता था ऑफिस मेरा। अब सिंगल सिंगल आते हैं, दूर दूर बैठते हैं, सोशल <coughs> डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए दूर दूर बैठते हैं हम लोग। वो भी बैठते हैं दूर, मैं भी दूर बैठता हूँ, अपने सावधानी बरतता हूँ। ये होता है। फिर मंत्रिमंडल की जो बैठक होती है वहाँ भी हम लोग दूर दूर बैठते हैं, मुख्यमंत्री जी अलग बैठते हैं, मंत्रीगण अलग अलग जगह में बैठते हैं, दूर दूरी मेंटेन करते हैं हम लोग। और ये है। अब बाहर जाने का सवाल है, कहीं शिकायत मिलती है अन्य खाद्यान्न के का वितरण में लोग दिक्कत होती है, लोगों को शिकायत करते हैं टेलीफोन पर, तो कभी कभार जाना पड़ता है। मैं अपने क्षेत्र में जाता हूँ लोहरदगा, वहाँ भी किसी से नहीं मिलता, पदाधिकारियों को बुला लेता हूँ और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए उनसे बात कर लेता हूँ। लोगों द्वारा प्राप्त जो शिकायतें होती हैं उनको बताता हूँ और फिर कहता हूँ कि भाई इसकी जांच करो। दूसरा दिन, तीसरा दिन वो जांच करके बताते हैं हमको कि वास्तविकता क्या है, स्थिति क्या है, ये सब बताते हैं। इस तरह से बहुत सीमित हो गया है। जैसे राजनीति में तो आ, लोगों से मिलना ही मुख्य काम हम लोग का होता है। राजनीति में जो भी हैं, लोगों से नहीं मिलेंगे तो दिक्कत हो जाती है, क्योंकि लोगों के बीच में रहना पड़ता है हमें, लोगों के लिए काम करना पड़ता है। लेकिन अभी ऐसा समय आ गया है कि ना तो खुले रूप से मिल पा रहे हैं, काम तो कर रहे हैं, टेलीफोनिक आता है, टेलीफोन से शिकायत होती है उसको दूर कर रहे हैं, लेकिन राजनीति में लोगों से नहीं मिलिए तो ये शोभा नहीं होता। एक तरह से शोभा, एक तरह से राजनीति का कि लोगों के बीच में घिरे रहिए, उनसे बात कीजिए, अपनी बात कहिए, उनकी बात सुनिए, अब उनके उनको जो शिकायत है उसको दूर करने के लिए पदाधिकारियों को कहिए। ये अभी बहुत कम हो गया है लोगों से मिलना जुलना ये आ, लेकिन समय का तकाजा यही है, यही करना है हम लोगों को, तो इसलिए मैं कर रहा हूँ। अब सभी सभी साथी जितने राजनीति में हैं, एम एल ए हैं, एम पी हैं, वो भी इसी तरह से कर रहे हैं। जहाँ तक मैं जानता हूँ, जो व्यक्तिगत संबंध हमारा उनके साथ है, उनसे पूछता हूँ कि क्या कर रहे हो भाई, तो बोलते हैं कि घर में बैठे हुए हैं, है ना, और लोगों से नहीं मिल पा रहे हैं। एक एक करके जो आते हैं, मुश्किल, वो भी मुश्किल से आते हैं। अभी Lockdown में तो बाहर निकलना भी मुश्किल है लोगों का, नहीं निकल पाते हैं, तो कभी पास वगैरह बना के आ जाते हैं तो उनसे मिल लेते हैं हम लोग। तो इसी तरह का दिनचर्या है।
सर, तो ये तो राजनीति बातें हुई, लेकिन Lockdown में आपका समय घर पे कैसे बीतता है, परिवार वालों के साथ कैसे आप बित, समय बिताते हैं और क्या क्या कुछ नया कर रहे हैं जो पिछले छूट गया था, बहुत टाइम से आप सोच रहे थे कि वक्त मिलेगा तो मैं ये करूँगा, वक्त मिलेगा वो करूँगा, क्या कुछ ऐसा है रहा जो आपने किया Lockdown के
नहीं, जो मैं सोचता, हाँ, जो मैं सोचता था नहीं कर पा रहा हूँ अभी भी। मैं सोचता था कि पढ़ूँ, पढ़ने का शौक़ है, किताबें पढ़ूँ, किताब खरीद कर लाता हूँ, अभी पढ़ नहीं पा रहा हूँ। किताब तो खरीद कर ला रहा हूँ लेकिन पढ़ नहीं पा रहा हूँ। फिर पढ़ पढ़ने के बाद लिखने की भी इच्छा थी कि किताब उताब एक आध दो लिखूँ, कि सामग्री जुटा के रखा हूँ, समय मिलता तो मैं ज़रूर लिखता, है ना, मन में विचार हैं, है ना, ये सब करता मैं, लेकिन नहीं मिल पा रहा है। अपना प्रोजेक्ट बिल्डिंग जो ऑफिस है हमारा, उसके अलावे हम अभी सोनिया जी के आदेश से हम लोग अपने प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में कंट्रोल रूम खोले हुए हैं। मैं सेकेंड हाफ में वहीं चला जाता हूँ। वहाँ तीन ज़्यादा नहीं, चार पाँच हमारे साथीगण हैं, आलोक दुबे जी हैं, किशोर जी हैं, राजेश गुप्ता जी हैं, आर एल भाटिया जी हैं, प्रदीप तुलसियान जी हैं, चार पांच हैं, ज़्यादा नहीं, अलग अलग बैठ करके हम लोग जगह जगह से बात करते हैं। जिला से जिला में भी नियंत्रण कक्ष चल रहा है, प्रखंड में भी चल रहा है नियंत्रण कक्ष। उद्देश्य ये है कि हम ज़रूरतमंद की मदद करें। पार्टी इस संकट के समय में, सोनिया जी का कहना है कि संकट के समय में हमें लोगों के साथ खड़ा दिखना है, तो वही हम लोग कोशिश करते हैं कि जहाँ कमी है, सरकारी सहायता अगर पहुँचने में देरी हो रही है तो पार्टी के ओर से अनाज पहुँचा रहे हैं, मेडिसिन पहुँचा रहे हैं, दे रहे हैं, लोगों की मदद कर रहे हैं। ये पार्टी को भी हमारे साथ है क्या कि मैं प्रदेश अध्यक्ष भी हूँ तो पार्टी को भी देखना है हमको, सिर्फ मंत्रालय नहीं देखना है, विभाग नहीं देखना है, पार्टी को भी देखना है। तो सेकेंड हाफ मेरा पूरा का पूरा तीन घंटा चार घंटा मैं व्यतीत करता हूँ अपने कार्यालय में, पार्टी कार्यालय में। वहाँ लोगों से बात करके, फिर जगह जगह बात करके अपना समस्याएं होती हैं वो सुलझाता हूँ। और मुझे खुशी है कि पार्टी का जो कंट्रोल रूम है बढ़िया चल रहा है, रांची का चल रहा है, इसके अलावा ज़िले में भी जो कंट्रोल है वो भी चल रहा है। तो समय व्यक्तिगत काम के लिए नहीं मिल पाता है। बेटी मेरे यही है, शाम में कभी बुला लेते हैं तो गपशप होता है हम लोग के बीच में, कभी मैं चला जाता हूँ, बगल में ही बेटी रहती है मेरी, दामाद रहते हैं, वहाँ चला जाता हूँ, बात उत कर लेता हूँ। लेकिन और कहीं घूमना फिरना <clears throat> या सोशल वर्क है ना, और लोगों से संबंधियों से मिलना जुलना नहीं हो पा रहा है। आ, थोड़ा अफसोस तो होता है, लेकिन समय का तकाजा ही है, क्या करूँ।
सर, आपने कहा आपको पढ़ने का शौक़ है, लिखने का शौक़ है, कौन सी किताबें आपको पढ़ना पसंद है?
देखिए, मैं पढ़ना तो एक तो मैं अर्थशास्त्र का विद्यार्थी रहा, तो अर्थशास्त्र की किताबें पढ़ता रहता हूँ, है ना, कभी कभी निकाल करके देखता रहता हूँ पुरानी चीज़ें। और व्यक्तिगत रूप से मुझे बौद्ध धर्म पर किताबें पढ़ना का बहुत शौक़ है, अच्छा लगता है। भगवान बुद्ध के विषय में, उनके धर्म के विषय में, उनके द्वारा दिए गए उपदेश के विषय में जहाँ जहाँ किताबें मिलती हैं किताबें मैं रखता हूँ, मांग के लाता हूँ या खरीद कर, बहुत सी किताबें तो मेरे पास अपनी किताबें हैं वो करता हूँ। उसमें हमको बड़ी रुचि रहती है बुद्धिज़्म पर, तो किताबें पढ़ता रहता हूँ इस तरह से। और इसके अलावा जो पेपर आते हैं उसको मैं पढ़ता हूँ, चाव से पढ़ता हूँ। उसमें एडिटोरियल पढ़ता हूँ, अंग्रेजी के अखबारों में खास करके जो संपादकीय होता है बहुत अर्थपूर्ण होता है, उसमें काफ़ी सामग्री होती है सोचने के लिए, समझने के लिए, तो ज़रूर पढ़ता हूँ अंग्रेजी का एडिटोरियल। इसके बाद आर्टिकल बहुत छपते हैं अंग्रेजी अखबारों में, खास करके अंग्रेजी अखबारों तो उसको आर्टिकल भी पढ़ता हूँ ताकि थोड़ा अपना ज्ञानवर्धन भी हो जाए, जानकारी भी हो जाए, सम सामयिक पीरियडिकल चीज़ में उसमें हमारी ये भी हो जाए, जानकारी भी बढ़े। तो इस तरह से समय गुजरता है, समय पढ़ता पढ़ने में समय बिताता हूँ। कुछ खास करके समाचार तो ज़रूर पढ़ लेता हूँ।
सर, खाने पीने में क्या पसंद है?
खाने पीने में देखिए हमारा बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, हम सीधा पहले तो वेज नॉन वेज थे, लेकिन आ, मुझे यूरिक एसिड बढ़ जाता है नॉन वेज खाने से, तो डॉक्टर ने मना कर दिया है कि आप नॉन वेज मत खाइए, तो आजकल छोड़ दिया हूँ। करीब आठ नौ महीना हो रहा है कि नॉन वेज वेजिटेरियन हो गया पूर्णतः। तो वेजिटेरियन खाना खाता हूँ, सिंपल ही खाता हूँ, दाल चावल खाता हूँ, रोटी सब्जी खाता हूँ, फल खाता हूँ, ज़्यादा आजकल फल ही खा रहा हूँ, तो फल खा लेता हूँ, है ना, शाकाहारी भोजन ही कर रहा हूँ।
सर, मैं आखिरी सवाल आपसे लेना चाहूँगी। आप राजनीति से पहले आप प्रशासनिक सेवा में थे, कुछ ऐसा एक इंसिडेंट बताएंगे जो आप के जहन में हमेशा रहता है, उसको याद करके भी अच्छा लगता है, ऐसा कुछ?
देखिए, ऐसे तो बहुत हैं चीज़ें, लेकिन आ, मुझे इत्तेफाक से जब मैं नौकरी में था बिहार के दिनों में, तो इन दोनों में कम्युनल राइट्स ज़्यादा कदा हो जाते थे, कास्ट राइट भी हो जाते थे, और सरकार हमको भेजती थी उसको संभालने के लिए, कई जगह मुझे भेजा गया, तो उस क्षण को याद करते हैं। फिर हम नाइनटीन सेवेंटी नाइन में हाँ जमशेदपुर में राइट हुआ था, और मैं उस समय चाईबासा का एसपी था, हमारा भी कुछ दो तीन थाने उसमें प्रभावित हो गए थे। उस समय का मुझे बहुत याद आता है। मैं उस समय बहत्तर घंटे सोया नहीं था और खाना भी नहीं खाया था, तो सिर्फ कोका कोला पी कर रहता था। बहत्तर घंटे मुझे याद है कि मैं सोया नहीं, चलता रहा, दौड़ता रहा, यहाँ भीड़ जुट रही है, वहाँ भीड़ जुट रही है, यहाँ लोग नाराबाजी कर रहे हैं, उसको संभालने में मैं बहत्तर घंटे तक चलता रहा, सोया नहीं, गाड़ी में चला, पैदल चला, अपने साथियों के साथ, पुलिस कर्मियों के साथ, और संभाला। वो क्षण मुझे बार बार याद आते हैं कि वो मेरे लिए सचमुच में आ, आ, बुरा दिन था, वो ख़राब दिन कहेंगे उसको हम, लेकिन मुझे अपना काम दिखाने का मौका मिला उसमें, और उस समय की सरकार ने मेरी प्रशंसा भी की कि इस तरह मेहनत के साथ अपने क्षेत्र में मैं कम्युनल राइट को नहीं बढ़ने दिया, है ना। ये आता है। फिर आ, आ, लालू जी के समय में मैं डीआईजी हेडक्वार्टर था, वहाँ वो भी क्षण याद करता हूँ मैं, मुझे जब आडवाणी जी को गिरफ्तार करने के लिए समस्तीपुर भेजा गया, मैं और श्री आर के सिंह जो अभी भारत सरकार में मंत्री हैं, दोनों गए हम लोग, और इसमें लोग और पदाधिकारियों से मिल करके सुबह भोर में आडवाणी जी को गिरफ्तार किए, फिर गिरफ्तार करके उनको हेलीकॉप्टर में बैठाकर दुमका ले गए, मसानजोर में रखे, तीन तीन दिन तक उनके साथ रहे। तो वो दिन और वो क्षण को मैं याद करता हूँ कि इस तरह से हमको सरकार ने, बिहार सरकार ने, लालू जी मुख्यमंत्री थे उसमें उन्होंने मौका दिया, ये आडवाणी जी को के गिरफ्तारी में मुझे लगाया। तो वो क्षण वो सोच करके पीछे देख करके मैं आह्लादित एक तरह से होता हूँ कि मुझे सरकार ने आ, वो क्षण दिया, वो मौका दिया आ, यह काम करने के लिए, तो उसको भी मैं याद करता हूँ। ऐसे बहुत से पुलिस में हैं, लगभग अट्ठाईस साल कुछ महीने में रहा इंडियन पुलिस सर्विस में, तो क्षण तो दिन तो बहुत याद है, लेकिन कितना बोलूँ ना, कुछ कुछ क्षण याद हैं, उसमें से ये दोनों आ, कह सकता हूँ कि मैं याद करता हूँ ज़्यादा।
सर, कोको कोला आप पी के रहे हैं, जाहिर है उस वक्त गर्मी का ही मौसम रहा होगा तो आप कोको कोला पीते थे। सर, कोको कोला पी के बहत्तर घंटे आप काम करते रहे, इम्यूनिटी कहाँ से आया सर? किस तरह कैसे आप उस उसको आप हैंडल किए?
देखिए, इसलिए खाना नहीं खाता था कि खाना खाऊंगा फिर टॉयलेट जाने की ज़रूरत पड़ेगी, कोका कोला पी कर रहता था मैं, है ना। तय कर लिया कि खाना खाऊंगा तो दिक्कत हो जाएगी, पचेगी पचेगा नहीं खाना, क्या क्या प्रॉब्लम हो जाएगा। तो उसी समय कोका कोला को बंद किया गया था, जॉर्ज फर्नांडिस थे, कोका कोला बंद कराए थे। लेकिन एक वहाँ पर जो ये था स्टॉक था आदित्यपुर में, वहाँ रखा हुआ था, तो वहीं से मंगाता था, कोका कोला पीता था। उसमें मैं मैं कह सकता हूँ मैं युवा था, कम उम्र का था, करीब रहा होऊंगा उनतीस तीस साल का, तो ताकत तो युवा को ज़्यादा होती ही है, तो उसका फ़ायदा उठाया और कोका कोला पी कर रहा मैं।
सर, अभी भी कोको कोला पीते हैं आप?
अब कहाँ मिलता है कोका कोला, <laughs> मिलता नहीं है, लेकिन अगर शौक होता है दिल्ली वगैरह जाता हूँ तो पी लेता हूँ, अब कम कर दिया हूँ ये सब।
चलिए, तो ये हमारे साथ बात कर रहे थे मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव जी, जिन्होंने अपनी प्रशासनिक सेवा के साथ साथ राजनीति का जो रास्ता है, जो वो पल जो बीता है वो हमारे साथ साझा किया और किस तरह से इस Lockdown में अपना समय बिता रहे हैं वो हमारे साथ साझा किए। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देखते रहें the HD news, Gauri Rani Ranchi से।